नमस्कार इंडिया समाचार में मैं जयोती पांडिया आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूं तो शलिए रुख करते हैं कुछ बड़ी ख़बरों की तरह यूपी में गुंडा राज उत्रपदेश के मुख्यमंत्री योग्यादितनाथ अपने चुनावी सभाओं में गुंडे बदमासों की जग है जेल या सीदे ऊपर बताते हैं मगर प्रदेश के बुलंद शेहर में एक बदमास के खिलाब कारवाई कराने को डिपी सीम के पत्र के बाद भी पुलिस कानों में सीम डाल सोही है और गाउं इलाके के लोग बदमास के खौप से खौप जदा ह देखिए इस खास रिपोर्ट में उत्रपदेश के कानपुर्द्याद का बिकरू कांड जीहन में अभी ताजा होगा विकास दुबे किस तरह पुलिस और सफेत पोशों की सरपरस्ती में कब कुख्यात अपरादी बन गया इसका पता बिकरू गाउं में वे नरसंगार से ल प्रोती जदक्टी या मैलाएं पुलिसिया कारवाई की काता सुना रही है क्योंकि इस घर में पहले 2015 में पिता की हत्या हुई फिर पिता की हत्या के गवा बेटे को भी सरीरा हत्या कर दी गई इन हत्या की वारदातों में गाउं का दबंग वदमास अनुराक्ट्यागी कहा अनुराक्ट्यागी मेरट में भी एक हत्या की मामले में दस साल की सजा के बाद कोड से पेरोल पर है गाउं में एक और हत्या की वारदात में अनुराक्ट्यागी का नाम रहा है चार हत्याओं में नाम जग्गी और सजा के बावजूद अपने रसूस पर यह अपरादी जे मगर बुलंद शहर पुलिट की इस बदमास और रहम दिली इलाके में बदमासों के खौप को और मजबूर्टी दे रही है यह मेरे चोड़ी जी पैट यह नौ भाई नगी दी बापा रुभाई दी है क्यों करवारा अज़र कुछ भी करते हैं न अच्छा बुरा उसमें तुम्हाई का नाम आता है क्यों करवारा उसकी जुड़े हैं उसके लिखे तो लगाम ज़र रहे हैं लेकिन मुख्य मंत्री ज जाता हुआरे जुड़ों मत्राम करने हाँ जी योगी जी जासा मुलाकात नहीं हो पाई थी इनोंने फिर आस्वासान में लेटर भेजा गीता जी आपके परिवार के संग किस तरीके की घटना आए हुई पहले हुआरे पापा को मदर करा था सन 2015 में बाहर जुट्रे पर ल के गवां थे में उनको मड़र कर जया ता घ्क दरी आगधा जिसे की वह फेंड जा पाइं इसलिए उनका मड़र कर दिया थे में कई की जिस्ए न अवस्ट रहा और ती और आप चिस तरीके के आपको दंकी पूल हमां को कर सकते हैं कि हुआरे ख dij condo करने हम तो कुछ मदद में कुछ नहीं करती मदद सब ऐसी बस पूछ का चले जाते हैं कुछ नहीं करती थोड़े बहुत दिन का उदिने में माहौल गाओं में भैगा माहौल है और यह किस तरीके से लोगों को ड़ाता है ऐसी ड़ाता है भे धंकी देख अगर तुम जब करोगे मतला सब मारने की धंकी देख दलाता है और कुछ भी करता अभी फरवरी में इसने चोरी का उकर आपने घर में तो उसका इंजाम यहां आय उसकी घरवाली ने बयान दिया इस चीज का जिसमें की एक पैर से बेकार है यह तो चल भी नहीं पाते रस्ते में धंगवें यह एक अनूराग त्यागी है उसने पहले हमारे पिताजी का मडर करा 2015 में छोटा वाई गवाद था तो फिर उसका 2016 में करा उस बीच में मेरे पे इसने एफ आर लगाई यह यह पुलिस का एसान रहा कि उस टेम पर सच्चाई का मतलब उकरा कि अपंगता को देखते हुए उन्होंने क्योंकि इसकी घरवाली ने तो यह कहा था कि दूमजले से कूदे जबकि मैं मतलब पैदल चलने के योगगे भी नहीं हूँ आपके हो मैं पैंट खुला कर अपनी मतलब जांग दिखा सकता हूँ है जांग बिलकुल खतम है यह और अब जो है इनोंने तीन चार दिन पहले एक मोहित नाम का आदमी है उसके घर में कूद के जो है रात शाम को नो साड़े नो बजे के करीम मैं हंगामा तारा उस पर गोली चलाई देते हैं कि जाओगे तो मार दिये जाओगे समझे इन चोटे चोटे अपने तीन बच्चे मेरे हैं तीन चोटे भाई के हैं किस तरीके से गुजर्बसर होगी मुक्यमंत्री जी को मैं खुद स्वेम मिलने गया जिसके एवर में यह पत्र मेरे को भेज का अस्वाशन लेकिन अदालत में पैसा बरके संधगा लाव ले गे जो फाईल में एक रासन के कोटे को लेकर शिकाट थी उससे हटा दिया गया फोरंसिक रिपोर्ट को जज साब कह रहें कि पढ़ने में नहीं आ रही अगर जज साब के पढ़ने में नहीं आ रही तो फोरंसिक लैब वालों को बुलाया जाता या फिर वो जज किस बात के हैं जब उनके पढ़ने में नहीं आ रही तो जजमेंट क्यों दे रहें एक कोतवाल का बयान बयान हुआ लेकिन उसकी जिरह नहीं हुई कितना तजुरूबे की बात है कि अदालत जैसी जगे भी जिस पर न्याय का मंदिर समझे गाव में राजविकी से लेकर जमीन जादात के दखल में अनुराग प्यागी का रसूग देखने को मिलता है उसकी दबंगई क्या आगे गाव में कोई आवाज नहीं उठाता बताते हैं कि जिस जिसके ने अनुराग के खिलाप आवाज उठाई उसकी हत्या कर दी गई तादा बारदात के बाद मामले में बुलन शहर पुलिस अभी भी कुछ भी कहने से बच रही है शायद बुलन सहर पुलिस को अभी किसी बड़े कांड का इंतजार है मेरे नम अमदित्थ है मर्जी क्या हुआ थास के सब हमारे साथ मेरे मेरा भाई जयो रासन देने गया उसने के भी तुम कम क्यों दे रहे हूँ जब कम की बात आई उनको बहुत बुरा लगा जटनों क्या काम करा कि दर ठबतते ने परुट रहे भुपिषए किस तरीके का भे हैं उसका गहां ना कोई विरॉट के उनिक अचा देने करते हैं आज तो क्याद बद्ग माज दाहिए दड़ते ही मुही जी आपके संग किस तरीके की घटना हुई है सर हमारे संग जो एक अपरादी घटना हुई है हमारे गाउं का एक कुख्यात अपरादी है नुराग च्यागी वो गाउं के तीन लड़कों के साथ तीन लड़के गाउं के थे हमारे आधित्य उमेश और अनुराग और एक कोई भार का शूटर था उनके साथ आया उसने पहले मुझसे यहां अंदर बैट से हाथ अपाई की और यहां से मुझे खीचने के बाद यहां लाकर उसने तीन बार मुझे पिस्टल से फायर करा मुझे और मेरी माताजी पर लेकिन मैं पिस्टल किसी वज़े से चल नहीं सकी किस तरीके का अफरादी है अनुराग अफरादी का जिवा प्राणा मोल्ग में वह एक कई वार वार कर चुका उसमें 307 लगी हुए, उसमें 10 साल के कारावास पर अपील पर शूटा हुआ है, पिछली जॉलाई में 6-7 जॉलाई को अभी शूट कर आया है, दो मुडर केस में, क्या नाम है हो तो आपका, मेरा नाम प्रिकास, जी आपके बेटिके संग किस तरिके की घटना हुई है और गा में उसका ऐसा आतंक बना हुआ है जी, उसके सामने कोई बोलने को तयार नहीं है, मैं ऐसे मोहले में रहा हूँ, जी जाटों का मोहला है, उसके सामने कोई बोलने को तयार नहीं है, मेरा एकला घर है यहां, और ना कोई मेरी मदद करने को तयार है, ना उसके वह से कोई यहा अभी तरे स्केंच लिया और बस बाहर को मैंने मेरे घरवाल इन दोनों धकेला इतना वह मौंड़े पहुचा उतरे से बोला मार गोली उनना पिस्टल चलाई तीन बार पिस्टल चलाई उनना बाखी गोली ने डिक लिए नहीं हमारे मरने में कोई कसर नहीं पुलिस क्या कर र पुलिस क्या कर रही है इसा पुलिस जाना बदमास अनरास्तियागी की दबंगई गाउं में कुछ इसकदर यू है कि हाली में होने माले पंचाय चुनाव में अपने गुर्गों को चुनाव मैदान में एक तरफा जीत के लिए दूसरे खाड़े हो रहे हैं प्रत्याति की घर पहुंचकर पिश्टल से फायर कटिये मगर गनीमत इस बात की रही कि पिश्टल से फायर नहीं हुआ जिससे चुनाव प्रत्याति की जान बच गई